Hello all and welcome back again in geography optional classes. हम लोग देख रहे थे Paper1 के Oceanography टॉपिक, और इस Oceanography टॉपिक में लास्ट क्लास में हम लोगों ने कोरल्स एंड उसके बारे में और काफ़ी कुछ और भी चीज़ें डिस्कस किया हुआ था। इसके अलावा हमारा कुछ टॉपिक और भी रह गया था, तो फटाफट उसको डिस्कस कर लेते हैं। सो स्टार्ट करते हैं, let us start, let us complete and let us crack. But before that, these are our contact details and these are other courses of geography, GS and e-Gurukul program, जिसके बारे में आप अधिक जानकारी के लिए ईमेल कर सकते हैं। सिलेबस हम लोग देख लेते हैं वापस से एक बार, because syllabus is very important and this is the only thing to constrain our study. So इसमें हम लोगों ने जो चीज़ें देख रखी हैं वो तो ऑलरेडी आप जान रहे हैं, जो नहीं देखी हैं वो है हीट एंड सॉल्ट बजट, और इसके अलावा सी लेवल चेंज और ये जो mainly law of the seas है इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। This video is going to be little shorter क्योंकि केवल दो ही टॉपिक है, ज़्यादा कुछ खास डिस्कशन करने को इसमें है नहीं, तो जो कुछ भी चीज़ें हैं हम लोग फटाफट उसको कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से। तो इसमें we are starting with heat and salt budget और फिर आगे हम लोग देखेंगे जो कुछ भी चीज़ें और रह गई होंगी। देखिए हीट एंड सॉल्ट बजट में let me clear you, because, uh, यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी देखिए फिजिक्स आने वाली है और यहाँ पर ओवरऑल एक बजट फॉर्मेट में होगा। बजट का मतलब ये हो गया कि we will see, uh, the incoming and outgoing the thing और फिर ultimately it is going to be a zero, क्योंकि बजट का मतलब यही होता है कि अल्टीमेटली उसका जो सीन होगा वो जीरो हो जाएगा। So we have already seen all these things, the ocean deposits and, uh, different type of ocean deposits, coral reef की थ्योरी एंड ऑल that ये हम लोगों ने देख रखा था, डेली की थ्योरी हम लोगों ने देख रखी थी, and now we are moving ahead in heat budget. Heat budget का मतलब ये होता है, काफ़ी सिंपल सी थिंग है, हीट का मतलब होता है सीधी सी बात है ऊष्मा, एंड बजट का मतलब होता है बजट, इसमें कोई डाउट नहीं है। सो हीट में क्या है कि जो ओशियन है वो कहाँ कहाँ से हीट पा सकता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से है। जैसे एक हीट है जो इसको सीधे सीधे सोलर रेडिएशन से मिलेगा, जिसको कि हम लोग बोल देते हैं, मान लेते हैं Q I, this is Q I. Q I का मतलब हो गया, यहाँ पे मैं लिखते भी जा रहा हूँ, क्यू आई का मतलब हो गया इंसोलेशन, दिस इज इंसोलेशन, और साथ ही साथ में इन्फ्लक्स के माध्यम से मान लेते हैं इसको। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं, मान लेते हैं कि वो एटमॉस्फेयर को जो निकल रही हैं, तो इसको हम लोग बोल देते हैं क्यू सपोज आर, ठीक है। तो क्यू आर का मतलब हो गया रेडिएशन से जो एनर्जी निकल गई, तो रेडिएशन आउटफ्लो, रेडिएशन आउटफ्लक्स मान लेते हैं, ठीक है। फ्लक्स का मतलब कुछ नहीं होता है, जो लोग फिजिक्स वाले होंगे उनको पता होगा, फ्लक्स का मतलब होता है अ बंडल ऑफ एनर्जीज।
ठीक है, तो फ्लक्स होती है वो। जैसे Gauss principle and all that आप लोगों ने पढ़ा होगा, गॉसियन सरफेस या गॉस इस तरीके से, तो वहाँ पर फ्लक्स की ही स्टडी की जाती है। So keep that aside, otherwise कुछ लोग डर जाएँगे। इसका किसी से मतलब नहीं है, दिस इज जस्ट टू जो भी फिजिक्स वाले हैं उनको एक याद कराने के लिए चीज़ थी कि क्या है ये। इसके अलावा देखिए हमारे पास बाकी चीज़ जो आती है उसको बोलते हैं हम लोग सेंसिबल हीट। जैसे नेक्स्ट क्यू एस जिसको हम लोग बोलते हैं सेंसिबल हीट, ठीक है। तो ये जो चीज़ होती है सेंसिबल हीट, ये बेसिकली एक्सचेंज होता है जैसे एटमॉस्फेयर और ओशियन के बीच में। यू कैन से कि in the format of advection also ये हमारी एक्सचेंज कंटिन्यूअसली होती रहती है। फिर इसके अलावा इसी क्यू एस के रिलेटेड होता है क्यू एल, जिसको हम लोग बोलते हैं लेटेंट हीट एक्सचेंज। अब इन दोनों में अंतर ये है, एक जैसे एम एस डेल्टा टी आप लोगों को पता होगा, एस का मतलब होता है specific heat, this is specific heat. तो अंतर कुछ नहीं है, हीट का ही एक फॉर्मेट होता है। और वहीं दूसरी ओर एम एल हम लोग लेते हैं and this is called as latent heat. तो दोनों ही चीज़ें होती हैं, दोनों ही चीज़ें कंटिन्यूअसली अप्लाई होती हैं, and both the things are more और less same. The only difference is यहाँ पर फेज चेंज नहीं होता है, this is no phase change यहाँ पर नहीं हो रहा है। जबकि एम एल में क्या होती है कि यहाँ पर फेज चेंज होती है। फेज चेंज का मतलब सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, या फिर गैस से solid, sublimation and all that, ये सब चीज़ें। तो इस वजह से हम लोग भी यहाँ पर डिफरेंट टाइप की हीट भी लिख ले रहे हैं, जैसे लेटेंट हीट हो गया। इसके अलावा देखिए एक और कैटेगराइजेशन हम लोग कर लेते हैं, बायोलॉजिकल हीट। बायोलॉजिकल हीट, तो जो भी बायोलॉजिकल एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे इन द एटमॉस्फेयर और इन द एटमॉस्फेयर या फिर ओशियन, दोनों ही चीज़ों में जो एक्सचेंज हो रही है we are calling it as biological energy exchange. इसके अलावा नेक्स्ट जो होती है उसको हम लोग बोल सकते हैं दिस इज इंटरनल प्लेट, या फिर पी लिख लेते हैं इसको। तो this is, um, you can say heat due to internal energy, या फिर आप इसे जियोथर्मल एनर्जी भी बोल सकते हैं, जियोथर्मल एनर्जी या फिर जियोथर्मल हीट भी आप इसे बोल सकते हैं। जैसे ओशियन के इंटरनली जो लग रही है because of the lithospheric plate जो नीचे है, या फिर जो मैग्मा से हीट जनरेट हो रही है उसके कारण से जो भी यहाँ पर निकल करके आ रही है उसको हम लोग in the format of the geothermal energy बोल रहे हैं। इसके अलावा एक और एनर्जी लास्ट में हम लोग ले लेते हैं, advection. This is advection, advection heat. अब देखिए होता क्या है, ऐसा माना गया है, देखा गया है because of the specific heat of water, जो भी यहाँ पर सरफेस है, लैंड है या फिर एयर है, चाहे जो भी है, उससे लगभग लगभग 5 degree centigrade higher temperature water में पाया जाता है। तो चूंकि यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस है, obviously there will be heat exchange, heat exchange होगा ही होगा। ये जो हीट एक्सचेंज होती है एडवेक्शन के फॉर्मेट में होती है, क्योंकि डायरेक्टली इन कॉन्टैक्ट है, और जो भी डायरेक्टली इन कॉन्टैक्ट होता है वो आपको पता होगा कि एडवेक्शन के कारण से ही होती है। तो ये टोटल मार करके हमारे पास हीट के एलिमेंट्स हैं। अभी इसमें क्या है, कई सारी हीट इनकमिंग के फॉर्मेट में आ रही है और कई सारी हीट आउटगोइंग हो रही है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात किया जाए यहाँ पर, इंसोलेशन इनकमिंग है यानी कि ये पॉजिटिव है, जो रेडिएशन है आउटफ्लक्स है यानी कि ये निगेटिव है क्योंकि ये बाहर निकल रही है। Sensible heat it is also releasing इसलिए निगेटिव, ये भी निगेटिव क्योंकि ये भी निकल रही है। जब बायोलॉजिकल हीट है ये एब्जॉर्ब हो रही है, ये एक्चुअली पॉजिटिव और निगेटिव कोई भी हो सकती है, डिपेंड्स कि जो मरीन एलिमेंट्स वाटर में प्रेजेंट हैं वो एक्चुअल में हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं या हीट रिलीज कर रहे हैं, उसके बेसिस पे ये पॉजिटिव या निगेटिव कुछ भी हो सकती है। Geothermal energy it is going to be positive क्योंकि ये ओशियन को एनर्जी दे रही है। और लास्टली जो एडवेक्शन है वो तो निगेटिव ही होगी। तो यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आ गया कि कुछ यहाँ पर इन्फ्लक्स के फॉर्मेट में आ रही है और कुछ यहाँ पर आउटफ्लक्स के फॉर्मेट में आ रही होगी, और इन दोनों के अल्टीमेटली जो चीज़ें हैं वो ज़ीरो हो जाएगी। उसके पीछे रीज़न यही है कि अगर वो ज़ीरो नहीं हुआ तो जो ओशियन का टेम्परेचर है वो कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा। सो इसलिए इस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है this overall total value to be zero, ये टोटल वैल्यू ज़ीरो होनी मस्ट कंडीशन है। और इसी पूरे के पूरे बैलेंस को, इसके बजट को, इसके कैलकुलेशन को ही हम लोग बोलते हैं heat budget. This is as simple as that. तो काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, ज़्यादा कुछ इसमें डिस्कस करने को है भी नहीं। जितने भी एलिमेंट्स केवल हम लोगों ने बात किए हैं, केवल यही एलिमेंट आपको याद रखना है जो भी चीज़ें यहाँ पर हम लोगों ने देखी हैं। तो फटाफट देख लेते हैं इसकी कुछ कुछ थ्योरीज के फॉर्मेट में, कुछ कुछ थ्योरी के बारे में। तो देखिए सबसे पहली चीज़ आती है, like the planet with its earth atmospheric system, ocean भी इसी तरीके की हीट को बैलेंस करते हैं in the format of the influx और outflux of energy. Hence the ocean are not getting progressively warmer और cooler. If we discount the role of short time climate change, जैसे ग्लोबल वार्मिंग, इसको हटा दिया जाए तो जो ओशियन की जो वाटर है that is not going to be either of warmer और कोल्डर, क्योंकि ओवरऑल जो हीट बजट है वो जीरो है। The ocean are effective heat engine, absorb energy in time of surplus, और अगर जरूरत पड़ती है तो वो रिलीज भी कर देते हैं। और इस तरीके से जो अर्थ की जो क्लाइमेट है उसको एक, अ, मॉडरेट बना के रखे रहते हैं, जिससे ना ज़्यादा हीट, अ, एनर्जी रिलीज हो रही है और ना ही ज़्यादा एब्जॉर्ब हो रही है, और अल्टीमेटली जो टेम्परेचर है वो एक मेंटेन हो। The ocean along with atmosphere play an important role, क्योंकि यही एनर्जी को बैलेंस करने का काम करते हैं। अगर मान लेते हैं एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा एनर्जी हो गई है तो वो वाटर के द्वारा, ओशियन के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है, और अगर ओशियन में बहुत ज़्यादा हो जाती है तो फिर एटमॉस्फेयर के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है। सो इस तरीके से बेसिकली एक बैलेंस बना करके रखा जाता है। Heat budget of the ocean is a statement on how the influx and outflux operate to ultimately balance the net gain और लॉस इन द हीट. और इस तरीके से जो ओवरऑल सिस्टम होती है उसको जीरो बनाया जाता है। बाकी हम लोगों ने कंपोनेंट के बारे में तो देख ही लिया है कि अल्टीमेटली जो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स वो मिल करके जीरो ही होने चाहिए।
अब यहाँ पर जो हम लोगों ने चीज़ें देखी हैं, जैसे जो एडवेक्शन वगैरह देखा, वो एक यू कैन से कि if there is any difference between the atmosphere और द ओशियन टेम्परेचर, सरफेशियल टेम्परेचर, तब जा करके एडवेक्शन वाली जो कंपोनेंट है वो काम करेगी। सिमिलरली ओशियन में जो टेक्टोनिक या वोल्केनिज्म के कारण से आती है, they are responsible but they are very negligible, बहुत ही कम होती है, ज़्यादा कुछ खास नहीं होती है। सो, इस तरीके से हमारे पास जितने भी एलिमेंट्स आए हैं they are somewhere contributing in the heat budget. कुछ होते हैं जो कम होते हैं, वैल्यू कम होती है, निग्लिजिबल टाइप के होते हैं, लेकिन कुछ होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। अल्टीमेटली इस सब चीज़ों को मिला करके हम लोग बोलते हैं हीट बजट। नेक्स्ट जो हमारा कंपोनेंट आता है वो आता है सॉल्ट बजट। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों ने सॉल्ट के बारे में हम लोगों ने पढ़ी रखा था, सॉलिनिटी के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी कर्व वगैरह देख लिया है। सो सैलिनिटी के बारे में हमें पता है कि it is a function of what, precipitation and evaporation, यही हमारा कंपोनेंट है। अब देखिए हम लोग अगर ओशियन को देखते हैं, this is suppose our ocean, तो ओशियन से कंटिन्यूअसली हमें रिवर के थ्रू, पानी के थ्रू या किसी भी एक्सटर्नल एजेंट के थ्रू यहाँ पर मिनरल्स आते जा रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल वेस्टेज वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा है, जिसके कारण से यहाँ पर लगातार मिनरल्स मिलते आ रहे हैं। इस कारण से यहाँ पर सॉल्ट वगैरह, सॉल्टी कंपोनेंट आते आ रहा है, लाइक NaCl या फिर MgCl2 या CaCl2, जितने भी चीज़ें होती हैं यहाँ पर आती आ रही हैं, मिलते आ रही हैं, इसमें मिनरल्स मिलते आ रहे हैं। बाकी इवेपोरेशन होते आ रहा है। अब इवेपोरेशन के कारण से यहाँ पर फ्रेश वाटर रिलीज हो गया, निकल गया बाहर। बाकी यहाँ से फ्री वाटर आ रही है, यानी कि रेनफॉल के फॉर्मेट में आ रही है। तो अब एक चीज़ यहाँ पर पॉइंट आपको देखने को मिलेगा कि देखिए जब ये कंपोनेंट, ये जो मिनरल का कंपोनेंट है लगातार वो यहाँ पर अगर आते जा रहा है, जैसे मान लीजिए 20 ग्राम ही केवल और केवल मिनरल आया, ठीक है, और यहाँ पर मान लेते हैं कि 5 लीटर पानी है, तो 5 लीटर पानी में 20 ग्राम अगर आ गया तो आप मोलैरिटी, मोलैलिटी कुछ याद है केमिस्ट्री में निकालते थे इन सबों की, कितना मोलर यहाँ पर क्या होगा, कितना मोलल, तो कई चीज़ होती है, मोलैरिटी होती थी और एक होती थी मोलैलिटी, है ना, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते थे एंड एवोगैड्रो नंबर से कैलकुलेट करके सब निकाला जाता था। So we are not going into it, हम लोग कंसंट्रेशन वगैरह नहीं निकाल रहे हैं, लेकिन एक आइडिया लग रहा होगा कि हम लोग एक वॉल्यूम से वेट ऑफ द मिनरल को अगर देखें तो ये आ गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस 5 लीटर में कुछ एलिमेंट बाहर भी निकल रहे होंगे जो फ्रेश होंगे, यानी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, 20 ग्राम पर कोई फर्क नहीं पड़ा। रेनफॉल से भी वाटर आ रहा है, सपोज मान लेते हैं कि 2.5 लीटर पानी इवेपोरेट हुआ तो 2.5 लीटर पानी और आ भी गया, तो अल्टीमेटली 5 लीटर को कोई फर्क नहीं पड़ा और 20 ग्राम को भी कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि अल्टीमेटली कुछ भी नहीं है। लेकिन ये 20 ग्राम तो कंटिन्यूअसली ऐड होते जा रहा है, जैसे 20 ग्राम हुआ, फिर अगला 20 ग्राम आएगा तो ये 40 ग्राम हो जाएगा, फिर 60 ग्राम हो जाएगा, फिर 80 ग्राम हो जाएगा।
तो यहाँ पर मिनरल्स जो होते हैं कंटिन्यूअसली ऐड होते जा रहे हैं। इवेपोरेशन और रेनफॉल के कारण से जो भी पानी आ रहा है वो तो फ्रेश है, तो उसमें तो कोई चेंज है नहीं। सो, एक आपके दिमाग में क्वेश्चन ये आ सकता है कि इसकी तो सैलिनिटी कंटिन्यूअसली बढ़नी चाहिए, then why we are getting only concentrated salinity, एक ही फोकस क्यों करके रखी जाती है, जैसे 33, 35, 38 या 200 जितनी भी सैलिनिटी है वो तो एक ही बनी हुई है, तो क्यों ये कंटिन्यूअसली इसको मैथमेटिकली तो हमें दिख रहा है कि ये चीज़ बढ़नी चाहिए but it is not increasing, ये कांस्टेंट बनी हुई है। तो इन सब चीज़ों का हम लोग यहाँ पर जवाब देखेंगे, because in ocean also we are getting a budget that is salt budget, जहां पर इस पूरे के पूरे मिनरल का एक हम लोग अल्टीमेटली इनकमिंग और आउटगोइंग देखते हैं और हम लोग यहाँ पर एनालाइज करते हैं कि आखिर क्यों इस मिनरल के इंक्रीज होने के बावजूद भी हमारी जो मिनरल कंपोजिशन है या फिर कह लीजिए सॉल्ट कंपोजिशन जो ओशियन में है वो इंक्रीज नहीं हो रही है और ये कांस्टेंट बनी है। What it is, it is को इसी को बोलते हैं हम लोग सॉल्ट बजट। तो फटाफट देख लेते हैं हमारे सॉल्ट बजट को कि आखिर में क्या चीज़ है सॉल्ट बजट के बारे में। So salt content and salinity pattern ये दो चीज़ों पे डिपेंड करती हैं। एक होती है जिसे हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू और दूसरी होती है जिसे हम लोग रिलेटिव वैल्यू बोलते हैं। तो जो एब्सोल्यूट वैल्यू है वो तो कांस्टेंट बनी हुई है, ऐसा मैं बोल रहा हूं, अभी हम लोग देखेंगे। तो absolute value is a constant thing, लेकिन जो रिलेटिव वैल्यू होती है सॉल्ट की ऑब्वियसली वो चेंज करेगी and this change is due to different different things. और उसमें जो बताया गया है उसमें जैसे एक है हैमर्स प्रिंसिपल बोला जाता है या फिर इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। इन दोनों के बेसिस पे भी रिलेटिव जो प्रोपोर्शन ऑफ द सॉल्ट है उसको भी एनालाइज किया जाता है। इसमें NaCl, MgCl2, MgSO4, CaSO4 ये सब कंपोनेंट डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। देखिए इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इनफैक्ट, uh, कुछ क्वेश्चंस आए भी हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में प्रीलिम्स में कि NaCl या किसकी सैलेंट मतलब किसकी ज़्यादा कंसंट्रेशन रहती है, तो आपको पता होना चाहिए सोडियम क्लोराइड की ज़्यादा होती है। ओशन में अगर बात करें तो देखिए कंटिन्यूअसली ये सॉल्ट रिसीव करता है, जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा, क्योंकि यहाँ पर सॉल्ट के जितने भी इनकमिंग सोर्सेज हैं जो इन्फ्लक्स हैं वो आते रहते हैं, जैसे degassing process, but it is more in recent geological past, volcanism, ये सब प्राइम सोर्स हैं जो ओशियन में सॉल्ट को ले आके आते हैं। Clear? Most of the salt addition आज की डेट में रिवर या फिर लैंड से जो भी रन ऑफ होती है, जो भी चीज़ें आती हैं वहीं से होती हैं, लेकिन this despite this oceans are not getting progressively saltier. अब ये जो कंटिन्यूअसली आगे चेंज हो रहा है, लेकिन उस चेंज के कारण से यहाँ पर सॉल्ट की जो कंपोजिशन है वो चेंज नहीं हो रही है। इसके क्या कारण है? इसके दो थिंग्स हो सकती हैं, दो चीज़ें हो सकती हैं। या तो रिवर जो यहाँ से रिवर ये सॉल्ट कंपोजिशन जो ले आ रही है ये बहुत ही या तो मिनिस्क्यूल है, इननिग्लिजिबल टाइप की है कि यहाँ पर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, एक तो ये पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है। या दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर इनकमिंग आ रही है तो आउटगोइंग भी कहीं हो रही है, मतलब कहीं से कोई एलिमेंट आ रहा है तो कहीं को कोई एलिमेंट जा भी रहा है, तो दोनों बातें हो रही हैं। अदरवाइज इसका कंपोजिशन तो चेंज होना चाहिए, ये तो सिंपल मैथ्स बोलती है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे देखें तो bulk of the salt from the continent जो है वो कैल्शियम सॉल्ट है, जैसे कि सी ए सी ओ थ्री या कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट या कैल्शियम सल्फेट। कैल्शियम कार्बोनेट या कैल्शियम सल्फेट दोनों के ही आप लोगों ने देखे होंगे कि हम एक लैंडफॉर्म भी बना लेते हैं, लैंडफॉर्म भी बनते हैं, जैसे कि यूगोस्लाविया के एरिया में हो गया या फिर आपके मेघालय के एरिया में हो गया। इनफैक्ट रिसेंट में उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में भी इस तरीके के लैंडफॉर्म पाए गए हैं, लेकिन they make only 3.5% of the overall जो भी सॉल्ट है। The calcium salt are very efficiently removed by marine organisms. अब ये जो मरीन ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये यूज कर लेते हैं, इनकी जो बायोलॉजिकल प्रोसेसेस होती हैं, the salt accumulate to form skeletal bone, ये सब यहाँ पर यूज हो जाता है। तो हम लोगों ने एक आउटगोइंग तो नहीं, लेकिन हाँ एक मरीन के थ्रू कंजम्पशन जरूर देख लिया है। And consumption is a format of out growth, ठीक है, या आउटफ्लक्स। रिवर में अगर मान के चलते हैं कि three into ten to the power twelve kilogram of salt हर साल मान लेते हैं कि अगर ऐड हो रहा है तो ऑब्वियसली इतना ही सॉल्ट रिलीज भी हो रहा होगा, और रिलीज होगा नहीं तो अल्टीमेटली इसका जो ओवरऑल, अम, कह लीजिए कि बजट है वो इंक्रीज करता जाएगा, मतलब कि इसकी जो कंपोजिशन है वो चेंज होती जाएगी। लेकिन ऐसा है नहीं। Average salinity of the ocean के बारे में बात करें तो 35% जो है वो एक एवरेज सैलिनिटी है, इसीलिए 33, 35 ppm बोला जाता है। The instrument that we use today is the accuracy to measure 0.003% and at best it is most sensitive instrument जो कि 1500 पार्ट्स इन 17 मिलियन जो है वो, अ, कैलकुलेट कर लेता है, इस चीज़ को देख लेता है। This implies if we were to attempt measuring the addition or increase in salinity due to salt carried by river, then our instrument have to be 1500 times more sensitive. तो हमें जो sensitivity of the salt के कैलकुलेशन के लिए या उसको मेजरमेंट के लिए चाहिए वो काफ़ी, अ, हाई चाहिए। यानी कि यहाँ से एक आइडिया लगता है कि the composition which is changing is actually negligible. जैसे रिवर के कारण से या कहीं से भी आ रहा है तो they are negligible in nature, और इस वजह से हम लोग ये बोल सकते हैं कि ज़्यादा कुछ खास चेंज होता नहीं है, क्योंकि जितनी भी चीज़ें आ रही हैं उतनी ही चीज़ें कंज्यूम भी हो जा रही हैं, और इस कारण से यहाँ पर ज़्यादा कुछ खास हमें चेंजेस नहीं देखने को मिलते हैं। तो whatever salinity variation that we have therefore not so much because of the absolute addition या फिर रिमूवल ऑफ द सॉल्ट। इसके अलावा सॉल्ट को हम लोग रिमूव भी करते हैं कंज्यूम करने के लिए भी, तो इस वजह से हम लोग देख सकते हैं कि ज़्यादा कुछ खास चेंजेस है नहीं और जितनी भी चीज़ें आ रही हैं वो कंज्यूम हो जा रही हैं। So this is the salt budget, जहां पर कुछ खास एलिमेंट था नहीं, बस आपको ये चीज़ जाननी थी कि जो सॉल्ट है वो कंज्यूम भी होता है डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के द्वारा, चाहे वो बायोलॉजिकल एलिमेंट हो, चाहे फिर मरीन एलिमेंट्स हो, या फिर जो भी वेजिटेशन वगैरह होती है उनके भी द्वारा। क्लियर हो गया। लास्ट टॉपिक हमारा आता है लॉ ऑफ सीज के बारे में।
अब देखिए होता क्या है कि इसकी एक हिस्ट्री है लॉ ऑफ सी के बारे में। शुरुआत में अगर हम लोग बात करते हैं कि 1400 या 1300 के दौरान में, तो उस समय ज़्यादा कुछ खास टेक्नोलॉजी थी नहीं और लोग समुंदर में जाने से डरते भी थे। आप लोगों ने पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography का कंसेप्ट भी पढ़ा है और वहां पर आप लोगों ने टीओ डायग्राम के बारे में हम लोगों ने बात किया हुआ है। टीओ डायग्राम का मतलब कुछ ये था, दिस इज मान लेते हैं कि हमारा टी हो गया एंड ओ का मतलब हो गया दिस इज आवर ओ, ठीक है। अब यहां पर हम लोगों ने देख रखा था कि उस समय इसको बोला गया था कि एशिया है एट द टॉप, क्योंकि यहां पर जेरूसलम है और वो हेवन है। इसके अलावा एक साइड में यहां पर अफ्रीका है और दूसरे साइड में यूरोप है, क्योंकि इस समय यूरोप को यही पता था, रोम को जो चर्चेस थे उनको यही पता था कि this only and only three continent are there. अब एशिया और अफ्रीका को डिवाइड करने वाली कौन सी चीज है, तो आपको पता है कि वो रेड सी है। एशिया और यूरोप को डिवाइड करने वाली कौन सी है, आपको पता है कि ब्लैक सी है। और अफ्रीका और दिस यूरोप को डिवाइड करने वाली क्या है, तो मेडिटेरेनियन है, ये भी आपको पता है। तो ये उस समय हुआ करता था। तो उस समय ज़्यादा कुछ खास ओशियंस को लेकर के लॉ बनाने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि कोई भी एक्सपीडिशन नहीं करता था, क्योंकि लोगों को एक डर था कि हम चले जाएंगे तो वापस नहीं आएंगे, एंड रिलीजियसली बहुत सारे ऑर्थोडॉक्सिटी आ रखे थे जिसके कारण से लोग निकलते नहीं थे और इस कारण से ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं थी लॉ ऑफ सी के बारे में। लेकिन फिर धीरे धीरे जब एक्सपीडिशंस वगैरह स्टार्ट होती हैं तो ऑब्वियसली एक लोगों के मन में, जो भी कंट्रीज़ हैं उनके मन में एक आएगा कि यार मुझे अपनी टेरिटरी डिफाइन कर लेनी चाहिए, क्योंकि अगर एक कंट्री एक्सपीड कर रही है, समुद्र में यात्राएं कर रही हैं, दूसरी कंट्री का भी बंदा जा रहा है और दोनों आपस में वहाँ पे लड़ जा रहे हैं, तो फिर किस टेरिटरी के अंडर में उसकी ज्यूरिसडिक्शन आएगी, मतलब कि किसके, किस कंट्री के ज्यूरिसडिक्शन एरिया में वो केस आएगा। तो ये यहाँ पर सीन हो जाता है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि मान लेते हैं कि आप सपोज दिल्ली के हैं, suppose you are in Delhi, और आप राजस्थान के किसी एरिया में जाकर के मान लेते हैं कि कोई भी क्राइम कर देते हैं या किसी क्राइम में फंस जाते हैं, तो जिस एरिया, जिस डिस्ट्रिक्ट या जिस थाना क्षेत्र के अंतर्गत में आपका ये केस हुआ है, कोई क्राइम हुआ है, उस थाना क्षेत्र में ही आपका एफआईआर दर्ज किया जाएगा, मतलब एफआईआर वहां पर की जाएगी। सो ये चीज़ होती है। और सिमिलरली वही ज्यूरिसडिक्शन एरिया, इसको बोलते हैं jurisdiction area in the law, law की लैंग्वेज में, तो वही चीज़ यहाँ पर भी आती है। तो धीरे धीरे यहाँ पर सीन ये होने लगा कि यार we need to create some laws, और उसको लॉ को क्रिएट करने वाले सबसे पहले जो लोग थे वो पोर्चुगीज थे, इन्होंने अपनी लॉ बनाई थी। So this is the story. तो historically the oceans have been considered as global common, सबके लिए एक बराबर माना जाता था। लेकिन फिर oceans and its use were guided under the principle of mare liberum, जो एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्रीडम ऑफ द सी, कोई भी कहीं पर भी जा सकता है। लेकिन फिर धीरे धीरे इसके लिए थर्टीन टू फोर्टीन सेंचुरी में इसकी लिमिटेशन करनी शुरू हुई, इसकी रेगुलेशन करनी शुरू हुई। And the emergence of navy and coast territory ultimately led to.
Development of rule, 3 mile rule या कैनन शॉट रूल बोलते हैं। इस कैनन शॉट रूल का मतलब ये था कि जैसे मान लेते हैं कि ये कॉन्टिनेंट है, ये कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ से 3 माइल तक की दूरी पर कैनन शॉट किया जा सकता है, तो ये हमारे टेरिटरी के अंडर में आ गया। तो ये जो ओशन वाटर है ये किसी जो भी यहाँ पे कंट्री होगी उसके अंडर में आ जाएगा। 3 माइल रूल इसको बोला जाता है। The world war and technological development जो कि बाद में हुई थी ultimately change the perception of coastal security. The world wars have seen the emergence of large discovery of resource, fishery and all that, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं सबके बारे में देख लिया गया था। और अल्टीमेटली अब एक डिमांड होने लगी थी कि we need to create, we need to make new laws for the seas. और इस तरीके से 1945 में US under Harry Truman declared unilaterally their control and right to use, regulate and exploit all resource, fishing, sub oil, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं continental shelf of the US को उन्होंने अपना डिक्लेयर कर दिया कि यार ये हमारे कंट्रोल में रहेगा, ये हमारे अंडर में रहेगा। इन रिस्पॉन्स बाकी जो कंट्रीज थी जैसे कि मैक्सिको हो गई, शेती हो गई, या फिर चिली हो गई, सॉरी दिस इज चिली, शेती क्या होती है, चिली हो गई, इक्वेटर हो गया, ठीक है, अर्जेंटीना, इन लोगों ने भी अपना अनरिस्ट्रिक्टेड राइट वगैरह डिक्लेयर कर दिया कि हम लोग भी अपना कंट्रोल करके रखेंगे। और अल्टीमेटली इसको 200 नॉटिकल माइल एक डिसाइड किया गया कि कोस्ट से 200 नॉटिकल माइल तक ये हमारा एरिया होगा। और ये जो 200 नॉटिकल माइल था ये आ, मतलब आपस में डिसाइड किया गया था, तो उसकी डेटा में मत जाइए। Anticipating a major geopolitical crisis, the UN conducted series of summital level meeting and conference for negotiating for common law of sea. अब जब आपस में विवाद होने लगा तो सब लोग मिलकर के आए कि चलो यार यूएन में चलते हैं और वहीं पर डिसाइड करेंगे कि what should be the role and what should be the rule for the law of sea. और इस तरीके से एक कॉन्फ्रेंस हुई और अल्टीमेटली एक सी बेड अथॉरिटी भी बनाई गई थी और यहीं से सारा लॉ UNCLOS डिसाइड किया गया, जिसको बोलते हैं UNCLOS, मतलब UN conference on law of sea, जो 1958 में डिसाइड किया गया था। 1968 में आरविद प्राडू ने अपील किया to include the open sea and resource of deep ocean as common heritage for mankind, कि अगर मान लेते हैं कि किसी 200 नॉटिकल माइल में किसी के नहीं आ रहा है तो वो सबका इलाका है, और सबका इलाका है तो वो मानवता के लिए, ह्यूमन काइंड के लिए हमें यूज करना चाहिए। The appeal modified the agenda of UNCLOS and culminated UNCLOS in 1982। इस तरीके से पूरी डेवलपमेंट जो है वो हो गई। और 1994 में ये जो UNCLOS है साइन कर लिया गया और रेटिफाई कर दिया गया और फोर्स में भी आ गया सारे कंट्रीज में। देख लेते हैं कि आखिर में प्रोविजन क्या है इस लॉ ऑफ सी के बारे में। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजंस आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले होती है सेटिंग अप ऑफ द लिमिट्स, कि हमारी लिमिट क्या है, जैसे 12 नॉटिकल माइल, 12, 24 नॉटिकल माइल एंड 200 नॉटिकल माइल क्या चीज़ है, इसको देखते हैं। दूसरी नेविगेशन राइट्स, कि आखिर में टू हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड में, 12 नॉटिकल माइल में क्या होगा, 24 वाले में क्या होगा, 200 वाले में क्या होगा। तीसरी होती है E E Z, exclusive economic zone, and fourth thing होती है right of open sea and resource of deep ocean plains. और इसके अलावा डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म एक बनाया जाएगा कि आखिर में अगर कोई विवाद हो जाता है तो क्या चीज़ होगी। And lastly environmental and pollution related provisions क्या रखे जाएंगे। अब देखिए वन बाय वन करके हम लोग चीज़ों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि सेटिंग अप ऑफ लिमिट के बारे में कि क्या सीन है सेटिंग अप ऑफ लिमिट का। देखिए यहाँ पर एक सीन ये डिसाइड कर दिया गया कि अगर मान लेते हैं कि this is suppose any country, कोई कंट्री है, इसके 12 नॉटिकल माइल तक ये रहेगा इसका टेरिटोरियल जोन। अगला जो 12 नॉटिकल माइल होगा यानी कि टोटल मार करके 24 जो होगा, इसको बोला जाएगा contiguous zone. This is contiguous, this is territorial, territorial water भी इसी को बोलते हैं। और इसके बाद यहीं से जो 200 नॉटिकल माइल तक का फंडा है, यानी कि यहाँ से 400 कितना हो गया, 476 नॉटिकल माइल, इसको बोला जाएगा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। So this will be, sorry this is 176 ना, 476 क्यों है, 176 रहेगा ये 12 नॉटिकल जितना भी जोन वगैरह हो गया है। तो ये सीन रखा गया था। अब यहाँ पर ये हुई जो लिमिट है, तो बेस लाइन ड्रॉ कर दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक सीन हो सकता है कि यहाँ तो मैंने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया है, अब इंडिया को अगर देखेंगे तो इंडिया का कोस्ट तो स्ट्रेट लाइन तो है नहीं, डिफरेंट डिफरेंट है, जैसे ऐसे ऐसे कुछ कटा फटा है ना, ये अटकटा फटा है इस तरीके से। तो हम स्ट्रेट लाइन कैसे मानेंगे? इन्होंने कहा कि देखिए हम लोग लेंगे आउटर पॉइंट को, ठीक है, ये देखिए आउटर पॉइंट्स हैं ये सब, ये सब आउटर पॉइंट है, ये सब आउटर पॉइंट है। We have taken the outer points of any country. अब इसको आप मिला लीजिए, इसको आप मिला लीजिए, मिलाने के बाद में अब आपके पास एक लाइन हो गई। Now what you can do, या तो आप इसी लाइन से अब आके जो होता है नॉटिकल माइल्स वगैरह निकाल लीजिए, या फिर एक काम कर सकते हैं, इसके मिडिल पॉइंट को, जो भी लाइन है इसके मिडिल पॉइंट को लीजिए और मिडिल पॉइंट से आप एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब आपको मिल गया कि स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन के बेसिस पे अब ये 12 नॉटिकल माइल और उसके आगे 12 नॉटिकल माइल और उसके आगे जो 176 नॉटिकल माइल वाला है वो चीज़ वो चीज़ आप डिसाइड कर लीजिए। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम लिया गया था setting up of the limits के बारे में, और कैसे हम कोस्ट लाइन को डिसाइड करेंगे, कैसे किसी कोस्ट लाइन को हम यू कैन से कि ड्रॉ करेंगे। So that was the thing. All the water within the coast and base line, इसको डिक्लेयर किया गया एज अ इंटरनल वाटर। मतलब कि अब इस ये जो पानी हो गया, अब देखिए ये कोस्ट लाइन है ना, फिर भी लाइन के तो अंदर में है, जबकि ये पानी पानी है अंदर, इसको बोला गया इंटरनल वाटर है ये, ठीक है, इसको बोला गया ये इंटरनल वाटर है। मतलब यहाँ पर स्टेट की जो लॉ होगी वो लगेगी। अब देखिए स्टेट के लॉ अपने अलग हो सकते हैं और कंट्री का लॉ अलग हो सकता है। स्टेट के जब तक टेरिटरी में आती है तब तक उसमें स्टेट लॉ लगते हैं, हालाँकि कंट्री का भी लॉ लगता है बट स्टेट प्रिवेल कर जाती है। दूसरी होती है जो कंट्री की लॉ होती है, कंट्री की लॉ बियॉन्ड द लिमिट होती है, मतलब कि टेरिटरी ऑफ द स्टेट के अंतर्गत जब नहीं आएँगी तो वहां पर कंट्री की लॉ लगती है। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था जो आपको जानना है। Internal water are as good as land of that country and all the laws which can be enforced on land can also be enforced to internal water and other country cannot claim unrestricted across. तो ये वाले जो वाटर है इंटरनल, इस पर कोई कंट्री क्लेम नहीं कर सकती है कि why are you using, um, this water. जितने भी मर्चेंट नेवी वाले लोग होंगे आप लोगों में से, उनको पता होगा कि इंटरनल वाटर का क्या मतलब होता है। यहाँ पे जैसे डॉक वगैरह ये सब क्रिएट किए जाते हैं, आर्टिफिशियल आइलैंड्स वगैरह जो करने होते हैं वो यहाँ पे कर सकते हैं। और बेसिकली डॉकिंग के लिए यूज़ किया जाता है कि शिप्स वगैरह यहाँ करके डॉक कर सकते हैं, लगाई जा सकती है यहाँ पर। क्लियर। 12 नॉटिकल माइल, ये तो खैर पता ही चल गया, 12 नॉटिकल माइल टेरिटोरियल वाटर है, उसके आगे जो होता है बाकी बाकी चीज़ें होती हैं। अब यहाँ पर इसके राइट्स के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। अब देखिए जो 12 नॉटिकल माइल टेरिटोरियल वाटर है, यहाँ पर कंट्री का पूरी तरीके से लॉ रहेगा, रेगुलेटेड यूज और, uh, enforce law have unrestricted right on the resource, ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं वो सब रहेंगी। अगर मान लेते हैं किसी कंट्री का, किसी बाहर के कंट्री का अगर कोई आ रहा है तो obviously unrestricted navigation to the other country, यानी कि बाकी जो मिलिट्री या शिप्स वगैरह आ रही हैं उनको, उन पर इंडिया का लॉ लगेगा, पहली चीज़। दूसरा, एक रेगुलेटेड पैसेज रहेगी कि रेगुलेट होंगे कंट्री के अंतर्गत होकर के, तब ये आगे जा सकते हैं, कंट्री के लॉ के थ्रू ही जा सकते हैं। इसके आगे जो बाकी चीज़ें होती हैं, vessels however must confirm the right of innocent passage, जो अगले नॉटिकल माइल में होती हैं उनको इनोसेंट पैसेज देनी होती है, मतलब कि ज़्यादा स्पीड नहीं कर सकते हैं, कंटिन्यूअसली आपके ऊपर वॉच होती रहेगी, आप, आ, आपको बताना होगा किस कंट्री के हैं, फ्लैग लगानी होती है अपने ऊपर में, तो ये सब चीज़ें दिखानी होती हैं कि हाँ हम लोग इस कंट्री के हैं और हम लोग ट्रेडर हैं या फिर नेवी वाले हैं या जो भी हैं, वो बताना होता है कि हाँ हम इस कंट्री यहाँ से हैं और we are passing it peacefully, हम लोग यहाँ से जा रहे हैं। और अगर स्पीड वगैरह रोकने को या किसी भी तरह से अगर इंडियन गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट बोलती है then they have to follow that, otherwise ये इनोसेंट पैसेज नहीं मानी जाएगी और फिर उनके ऊपर में एक्शन लिया जा सकता है। जैसे आप लोगों ने रिसेंट में ही सुना होगा, केरला के जो फिशरमैन वगैरह थे उनको इटली के दो मर्चेंट ने, नेवीज ने मार दिया था।
और अल्टीमेटली केस जो होता है वो आईसीजे में चली गई थी, क्योंकि यहाँ पर केस, अ, में कुछ निकल नहीं आ पा रहा था और दोनों कंट्री आपस में सहमति बना लिए थे कि चलो आईसीजे में चलते हैं। तो वो कहीं ना कहीं एक इनोसेंट पैसेज की प्रॉब्लम थी। हालाँकि, अ, इंडिया उस समय कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, so that was the thing. हालाँकि केस काफ़ी लंबा चला, अल्टीमेटली खैर गिल्टी ही किया गया था। So that was the thing, आप फॉलो कर सकते हैं उस केस को, इंपॉर्टेंट है। आगे बात करें तो spying are not considered as innocent passage. जो जितनी भी चीज़ें हैं जैसे, अ, फिशिंग, पॉल्यूटिंग, स्पाइंग, ये सब इनोसेंट पैसेज के अंतर्गत नहीं माना जाएगा। Vessels navigating through the territorial water must reveal its identity, fly to its flag and has permission it can use the port of coastal country. तो जितनी भी जरूरत रहेगी वो उस हिसाब से कर सकता है। बाकी के जो नॉटिकल माइल होते हैं उसको हम लोग कंटिगुअस जोन बोलते हैं। यहाँ पर परज्यू जोन भी कई बार इसको बोला जाता है, which was like a buffer zone where the coastal power can chase purse and arrest illegally smugglers. तो जैसे क्या है कि कोई भाग रहा है, कोई जा रहा है, टेररिस्ट है, स्मगलर है या टैक्स इवेडर है, तो उसको इंडियन गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट जो भी जिसके लॉ लग रहे हैं वो जाकर के प-, पकड़ सकता है। वो उस कंट्री के जुरिस्डिक्शन एरिया के अंतर्गत आती है। यहाँ पर भी सो, मतलब जो इनोसेंट पैसेज वगैरह का फंडा होता है, ये हालाँकि लॉ नहीं लगती इनोसेंट पैसेज वाली, लेकिन खैर पीसफुली जा सकते हैं, कोई रोक नहीं सकता है। अब यहाँ पर जो नेविगेशन राइट है, वी हैव ऑलरेडी सीन कि किस तरीके से हम लोग इंटरनल वाटर और किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। सो, इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं, तो we are not going into it again and again, क्योंकि जितने भी नेविगेशन राइट, जितने भी innocent passage and all that है, we have already seen that. आगे अगर बात करें तो आता है डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म। अब देखिए डिस्प्यूट सेटलमेंट का मतलब यही है कि अगर किसी कंट्री के साथ कोई बकझक हो गई, कोई भी दिक्कत हो गई या कोई केस ही हो गया, तो उसमें क्या कर सकते हैं। So law of sea is very flexible and accommodative treaty that also address between conflict between member nations and signatories. That a member nation अगर यूएन का है, it must sign and ratify the treaty as a package और deal. The treaty has to accept, either to accept in entirety or rejected it in entirety. पूरी तरीके से ही फॉलो करना है। Signatory members can resolve the dispute, या तो अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, या तो खुद से ही कर लें, चलो भाई जैसे इंडिया और इटली का है, आपस में चलो भाई समझ बूझ लो क्या करना है क्या नहीं करना है, या फिर आ जाइए थर्ड पार्टी के पास में। जैसे थर्ड पार्टी बनती है, जैसे इंडस की रिवर की जो परमानेंट कमीशन, उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि वर्ल्ड बैंक जो है वो, अ, मध्यस्थता किया था, मेडिएशन किया था, आर्बिट्रेशन थर्ड पार्टी किया था। इसी तरीके से Sweden, Norway and all that, ये सब कंट्रीज जो है कई बार, अ, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो, अ, बाउंड्री लाइन ड्रॉ करना है, किस कुछ भी करना है, तो उसमें इस तरीके की आर्बिट्रेशन किए हुए हैं। तो ये केस थर्ड पार्टी करती है। या फिर अगर कोई दिक्कत होती है तो आ जाइए ट्रिब्यूनल सेटअप कर सकते हैं, या फिर आईसीजे में आप जा सकते हैं। तो ये आईसीजे लास्ट केस होता है कि अब कोई भी ऑप्शन नहीं काम करना है तो अब आईसीजे में चलते हैं, वहां पर अपनी कंडीशन को देखेंगे। तो law of sea can not deal with the territorial dispute of the land and, um, Ensuing dispute of ocean right, यहाँ पर केवल और केवल केस होता है। अब जैसे मान लेते हैं साउथ चाइना सी का ही केस है, वो कभी भी इस आईसीजे में नहीं जा सकता है क्योंकि वहाँ पर टेरिटोरियल डिस्प्यूट है, मतलब वहाँ पर जो है लैंड की डिस्प्यूट है, बाउंड्री की डिस्प्यूट है, कोई आपस में बॉर्डर डिसाइड होने के बाद का केस नहीं है। तो जब बॉर्डर डिसाइड हो जाएगा then only it can be solve through UNCLOS. वैसे भी UNCLOS का केस चाइना, साउथ चाइना सी में कुछ अलग ही सिस्टम चलता है, तो आप उसको भी पढ़े होंगे, otherwise we will discuss it some day. Environmental and pollution related provision के बारे में तो खैर अच्छे से कुछ खास जानकारी करने को है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आप इसके बारे में जानते हैं कि इन्वायरमेंटल और पोल्यूशन रिलेटेड प्रोविजंस क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे ऑयल शिपमेंट ही है या फिर कुछ भी है, तो इस तरीके से चीज़ें कर सकते हैं। बाकी इसके बारे में इन्वायरमेंट में आप लोग ज़्यादा पढ़ते हैं। So this is all for today and we have completed our oceanography वाला चैप्टर। एंड uh, अगर कोई डाउट रहेगा तो obviously you can reach us by using methods. और बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे हमारी बायो geography एंड इन्वायरमेंट geography का टॉपिक। और इस तरीके से this will be the last topic for paper number one. Paper two में कुछ टॉपिक्स रह गए हैं तो उसको भी हम लोग फटाफट डिस्कस कर लेंगे। फटाफट इसको कंप्लीट करने की कोशिश की जा रही है ताकि आप लोग इसको फटाफट रिवीजन भी स्टार्ट कर सकें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good good bye and thank you so much.